झारखंड विधानसभा के बजट सत्र में सरकार ने आदिवासी खाते की भूमि पर अवैध कब्जा कर हो रहे निर्माण पर रोक लगाने के निर्देश दिए थे, लेकिन Ranchi जिला में इस निर्देश की धज्जियाँ उड़ रही हैं। चलिए इस पूरे मामले को समझते हैं हमारे प्रिंसिपल कॉरेस्पॉन्डेंट से। कौन सी ज़मीन है जिस पर निर्माण कार्य रोकने को कहा गया था, लेकिन सरकार के निर्देश का पालन नहीं किया गया और जिला प्रशासन उस निर्देश को अमली जामा पहनाने में असफल नजर आई। हमारे साथ हैं हमारे प्रिंसिपल कॉरेस्पॉन्डेंट प्रवीण जी। प्रवीण जी, बताइए क्या कुछ है ये पूरा मामला?
के राज्य विधानसभा में एक मामले उठाए जाते हैं जिसमें कहा जाता है अरगोड़ा अंचल, Ranchi के अरगोड़ा अंचल का है, जहां चौरासी डिसमिल जमीन पे समृद्धि बिल्डर निर्माण कर रहा है, उस भूखंड पे निर्माण कर रहा है जहां विधानसभा में राजस्व भूमि सुधार विभाग ने यह भरोसा दिलाया था जब तक इसमें वाद चल रहा है, मतलब जब तक मामले चल रहे हैं तब तक किसी तरह का निर्माण नहीं होगा। और इस संबंध में जो हमें सूचना मिली है, अंचल कार्यालय ने भी काम रोकने का निर्देश दिया था। और ये पूरा मामला अरगोड़ा अंचल के खाता संख्या 140 के से जुड़ा हुआ है, जहां गोंदल उरांव के वंशज के नाम से भूमि है और वहां पर बहुमंजिला इमारत का निर्माण हो रहा था। विधानसभा में पाँच तीन दो हजार इक्कीस को चमरा लिंडा ने सवाल जो उठाया था, उस सवाल के जवाब में सरकार की ओर से कहा गया था, विभाग की ओर से कहा गया था कि जब तक इस खाते में, जब तक इस पर जो बात चल रहा है, जिस तरह का इस पे पूरा मामला चल रहा है डीसी के पास, जब तक उसका निर्णय नहीं होता है तब तक निर्माण कार्य नहीं होगी। इसके बावजूद अप्रैल, मई, जून और अभी जुलाई में भी निर्माण कार्य हुए हैं। हमारे पास उसके फोटो वीडियो मौजूद हैं जो पिछले दो, दो दिन के हैं। वो ये बताता है कि एक तरह से विधानसभा, राज्य की सबसे ऊंची पंचायत विधानसभा में कही हुई बात को भी जिला प्रशासन अमली जामा नहीं पहनाता है। एक बहुत बड़ा सवाल और गंभीर सवाल खड़ा हो रहा है और इस संबंध में सरकार के आश्वासन भी कहीं ना कहीं एक तरह से धूमिल हो रही है। दूसरी ओर जो इस मामले को विधानसभा में उठाए चमरा लिंडा, उनसे भी हमने बात किया तो उन्होंने कहा कि ये जिला प्रशासन का मामला है, विधानसभा का सीधे सीधे अवमानना का मामला है कि जो वहाँ विभाग की ओर से जवाब दिया गया था और उसे यहाँ के अधिकारी, Ranchi जिला के अधिकारी सीधे तौर पे कहा था, डीसी, एसी और अंचल अधिकारी अमली जामा नहीं पहना रहे हैं उस निर्देश को, उस आदेश को। और ये इसी में जो और हमारे पास जो साक्ष्य हैं उसके अनुसार गोंदल उरांव का भूमि का मामला है जो कि कटहल मोड़ जाने वाले रास्ते पे है, उसमें अपार्टमेंट का निर्माण हो रहा है। प्राप्त जो साक्ष्य हमारे पास दस्तावेज हैं उसके अनुसार गोंदल उरांव के वंशजों को एसआर में, एसआर कोर्ट से फिर डीसी के पास उसी का अपील किया गया है। उसमें साथ ही छोटानागपुर कमिश्नर के द्वारा तीन जो केस किए गए हैं वहाँ पे आदिवासियों के पक्ष में फैसला आया है। इसके बाद भी जमीन उनको हस्तांतरित नहीं की गई और पुनः एक बार Ranchi उपायुक्त कार्य, उपायुक्त कोर्ट में ये मामला पहुंचा है।
जाहिर है कि समृद्धि बिल्डर्स द्वारा किए जा रहे निर्माण कार्य पर बजट सत्र के दौरान रोक लगा दी गई थी, लेकिन फिर भी निर्माण कार्य जारी है। ऐसे में ये सवाल उठता है कि आखिर किसके शह पर यह निर्माण कार्य चालू है। फिलहाल इतना ही, जुड़े रहे livelagatar के साथ। नमस्कार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।